नमस्कार, आप देख रहे हैं dtvbharat, आपके साथ मैं हूं शर्मिला चौहान। कोरोना काल में देश में तमाम परीक्षाएं स्थगित की जा रही हैं, क्योंकि कोरोना काल जैसी भयावह स्थिति को देखते हुए सीबीएसई की बारहवीं की परीक्षा को भी स्थगित किया गया है। और हाल ही में हुए केंद्रीय मंत्रियों की बैठक में ये फैसला लिया गया था कि फिलहाल परीक्षा को स्थगित किया जाएगा, लेकिन बारहवीं की परीक्षा को रद्द नहीं किया जाएगा। और इसकी जानकारी 1 जून को केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक देने वाले हैं। और इसी कड़ी में एक और खबर सामने आई है। जी हां, जेईई एडवांस यानी जॉइंट एंट्रेंस एग्जाम 2021 की परीक्षा जो कि 3 जुलाई को होने वाली थी, इस परीक्षा को भी फिलहाल स्थगित कर दिया गया है। और आप बता दें हम आपको कि इस परीक्षा में करीब 2.5 लाख परीक्षार्थी यानी अभ्यर्थी शामिल होने वाले थे और इस परीक्षा को फिलहाल कोरोना काल की स्थिति को देखते हुए स्थगित कर दिया गया है। आपको बता दें कि नोटिफिकेशन जारी कर आईआईटी खड़गपुर ने कहा है कि मौजूदा हालात यानी कोरोना वायरस को देखते हुए 3 जुलाई यानी शनिवार को जो पेपर होने वाले थे जेईई एडवांस के, उन्हें टाल दिया गया है। परीक्षा की नई तारीख को ऐलान किया जाएगा और उचित समय में ही परीक्षा की जो तिथि है, नई तिथि, उसे ऐलान किया जाएगा। बता दें कि जेईई मेंस परीक्षा पास करने वाले छात्र जेईई एडवांस परीक्षा, परीक्षा देने के पात्र होते हैं। आईआईटी में दाखिल के लिए आईआईटी एडवांस में उत्तीर्ण होने के लिए के साथ 12वीं कक्षा में या तो कम से कम 75% अंक प्रवेश परीक्षा में टॉप 20 परसेंटाइल में स्थान आने की ज़रूरत है। हालांकि कोरोना को देखते हुए फिलहाल इस परीक्षा को स्थगित कर दिया गया है, लेकिन जल्द ही इस परीक्षा की जो नई तिथि है उसे घोषित किया जाएगा। और आप जेईई मेंस के जो आधिकारिक उसका जो वेबसाइट है वहाँ पे जा सकते हैं और वहाँ पे जाकर आप जो भी जानकारियाँ हैं वो ले सकते हैं। इसी के साथ हम आपको ये भी बता दें कि दो पालियों में परीक्षा कराने का निर्णय लिया जाएगा और जो नई तिथि घोषित की जाएगी उसमें भी दो पालियों में परीक्षा किया जाएगा। और इसी के साथ जो दो पालियों में परीक्षा होगा उसमें कोरोना जो प्रोटोकॉल होंगे उसका भी बखूबी पालन कराया जाएगा। तो आप आधिकारिक वेबसाइट पर जेईई मेंस, जेईई एडवांस के आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर आप इसकी पूरी जानकारी ले सकते हैं और जल्द ही इसकी जो नई तिथि है उसकी घोषणा भी कर दी जाएगी। तो फिलहाल आपको थोड़ा और इंतज़ार करना पड़ेगा क्योंकि कोरोना को लेकर एक बार फिर से जेईई एडवांस की जो परीक्षा है उसे स्थगित कर दी गई है और इसके साथ जो सीबीएसई की 12वीं की परीक्षा है उसे भी स्थगित कर दी गई है। लेकिन जल्द ही आ, का, माना जा रहा है कि 1 जून को जो केंद्रीय शिक्षा मंत्री है रमेश पोखरियाल निशंक वो इसकी जानकारी देने वाले हैं कि आगे क्या फैसला लिया जाएगा। लेकिन फिलहाल हम आपको बता दें कि परीक्षाओं को स्थगित किया जा रहा है और जो जेईई एडवांस है उस परीक्षा को भी स्थगित कर दिया गया है और जल्द ही नई तिथि की घोषणा कर दी जाएगी।